घ्रुश बड़ी खबर गुरुघरवर में बहुत भाया रात जाम लग चुका है कई किलोमीटर लंबा जाम लग गया है गुरुघरवर में बड़ी जानकारी आपके ची मेंस पींस पर दिल्ली में नागरिक्ता कानूल के विरोध में प्रदर्शन जारी है दिल्ली के प्रदर्शन का सरव हर्याना पर भी देखने को मिल रहा है बड़ी जानकारी दिल्ली पुलिस बॉडर पर जांच कर रही है आप बता दे कि सिर्फ दिल्ली गुरुग्राम ही नहीं वलकि सोनिपत के सिंदू बॉडर और फरिदाबाद की बॉडर पर भी इसी तरह क की स्थिति देखने को मिल रही है देखिए गुरुग्राम की ये तस्वीरे हैं कई किलोमेटर लंबा जाम लग चुका है इसी के साथ दिल्ली से सचे बॉडर सील कर दिये गए है दिल्ली में जो विरोध को दर्शन जारी है उसका सरव तमाम जगा उपर देखने को मिल रही वेरिगेटिंग कर दी गई है और वाहनों की चेकिंग की जा रही है और ये देखिए रेंग रेंग कर गाड़िया चलती हुई नजर आ रही है कई घंटों से लोग इस जाम में फसे हुए हैं यही वज़ा है कि अब क्योंकि इन तस्वीरों से अंदाजा लगा सकते हैं कि यह एक तरफ धडल्ले से गाड़िया जाती हुई अगर तुम्हाई दूसरी तरफ दिल्ली में जो एंटर करने वाले लोग हैं उनके लिए परिशानिया लगातार बढ़ रही हैं कई घंटे हुचुकी हैं लोग ऐसे ही जाम में फसे हुए हैं सगन चेकिंग की जा रही है एक एक करके वाहनों की चेकिंग करके वाहनों को आगे बढ़ाया जा रहा है चाहे टू विलर्स हुँ चाहे वो फोर विलर्स हुँ तवाम लोग परिशान होते हुए नजर आ रहे हैं नागरिक्ता कानूं के खिलाफ देश भर में प्रदर्शन जारी है लोग परिशान हो चुके हैं गुरुग्राम के वोडर पर लोग भारी जाम में फसे हुए हैं चार तस्वीर आपके सामने हैं तमाम जगाओ पर इसी तरह की स्थिती बनी हुई है चाहे हम लखना यूपी की बात करें त्रिवेंदरम में भी आपको बता दे कि जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे प्रदर्शन कर रहे थे उनके उपर पानी की बोचार की गई हिंसा ना की जाये लगातार यह अपील की जा रही है लोगों से लेकिर उसके बावजूद भी प्रोटेस्ट लगातार जारी है अगर दिल्ली की बात करें तो धारा 144 लागू कर दी गई है अलच पर रखा गया है दिल्ली को भारी पुलिस बर तैनार है तो लगातार हम आपको तस्वीरे दिखा रहे हैं चार तस्वीरे आपके टीवी स्क्रीन्स पर है गुरुग्राम हर्याणा में जहां जाम स से लोग परिशान है तो वही